Hi guys, welcome to my channel. आज हम लोग पढ़ने वाले cropproductionandmanagement। तो चलिए शुरू करते हैं। Paheli and Boojho went to their uncle's house during summer season. पहेली और बूझो दो भाई बहन हैं और वो समर सीजन के दौरान अपने अंकल के घर जाते हैं। Their uncle is a farmer. उनके अंकल एक फार्मर होते हैं। One day they saw some tools like khurpi, sickles, shovels, ploughs in the field. उन्होंने फील्ड में क्या देखा? एक खुरपी देखा, सिकल्स देखा, शोवेल देखा, प्लग देखा। तो बूझो के मन में एक सवाल आया, I want to know where and how you use this tools. तो बूझो पूछता है कि यह जो टूल्स है वो कहाँ और कैसे यूज़ होता है। We learn that all the living organism require food. हम सभी ने पढ़ा है कि सारे जो जीवित प्राणी है उन सभी को खाने की आवश्यकता होती है। हम सभी ने पढ़ा है कि और जितने भी जीवित प्राणी हैं सभी को खाने की आवश्यकता होती है। Plants can make their food themselves. जितने भी पौधे हैं वो अपने खाना खुद बनाते हैं। Can you recall how green plants synthesize their own food? क्या आप सभी रिकॉल कर सकते हैं कि जितने भी पेड़ पौधे हैं वो अपना खाना कैसे बनाते हैं? एनिमल्स इंक्लूडिंग, एनिमल्स को साथ लेके। Humans can not make their own food. Humans जो है अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं। So where do animals get their food from? Animals अपना खाना कहाँ से लेते हैं? But first of all why do we have to eat food? First of all हम ये पूछते हैं कि हम लोग खाना क्यों खाते हैं। You already know that energy from the food is utilised by organism. हम लोग सभी जानते हैं कि जो एनर्जी होता है, जो ऊर्जा होता है, उस वो खाने से आता है। Carrying out their various bodies function. जितने भी हमारे बॉडी में फंक्शंस होते हैं वो खाने से ही होते हैं। Such a digestion, respirations and excretion. जैसे कि डाइजेशन है, पाचन क्रिया है, सांस लेने की प्रणाली है, ये सब हम लोग खाना खाने के बाद ही जितने भी प्रोसेसेस है वो होते हैं। We get their, we get our food from plants और एनिमल्स और बोथ। हम लोग अपना खाना जो है वो प्लांट से भी लेते हैं और एनिमल से भी लेते हैं, दोनों। तब बूझो पूछता है, since we all need food how can we provide food to a large number of people in our country. Boojho पूछता है कि हम लोग सभी को खाने की ज़रूरत है, लेकिन हम लोग इतना सारा खाना इतने सारे लोगों में कैसे बांट सकते हैं और कैसे दे सकते हैं। तो पहेली बोलती है, food has to be produced one large scales. तो फूड मतलब खाना बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस करना पड़ेगा इतना लोग इतना लोगों को देने के लिए। In order to provide food for a large populations, regular production,
Proper management and distribution is necessary.
इस प्रोसेस को कंटिन्यू करने के लिए हमें रेगुलर प्रोडक्शन करना पड़ेगा और प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, जिसके लिए ये सभी तीनों प्रक्रियाएँ ज़रूरी है। तो हम लोग पहले पढ़ते हैं क्रॉप प्रोडक्शन और मैनेजमेंट में पहेली और बूझो के जितने भी सवाल हैं हम लोग उसको क्लियर कर लेते हैं। उसके बाद आएगा 1.1 agricultural practices. Till 10,000 BCE peoples were nomadic. They were wandering in groups from place to place in search of food and shelters. मतलब दस हज़ार BCE में लोग जो है वो खाना ढूंढते थे एक जगह से दूसरे जगह जाकर और they ate raw fruit and vegetables and started hunting animals for food. मतलब जितने भी कच्चे सब्जियां हैं, फल है, और उन्होंने हंटिंग भी स्टार्ट कर दिया था एनिमल्स को मार कर खाने के लिए। Later they could cultivate land and produce rice, wheat and other food crops. Thus was born agriculture. मतलब यहीं से एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई थी, जैसे कि वो लोग चावल उगाने लगे, वीट उगाने लगे और अदर जितने भी फूड क्रॉप्स हैं वो सभी उगाने लगे। यही पहली सीढ़ी थी एग्रीकल्चर की। India is a vast country. The climate condition like temperature, humidity and rainfall vary from one region to another. मतलब इंडिया इंडिया के अंदर बहुत सारे राज्यों में अलग अलग टेम्परेचर, अलग अलग ह्यूमिडिटी, अलग अलग रेनफॉल सब अलग अलग होता है। यहाँ बारिश होती है तो कहीं और बारिश नहीं होती, यहाँ गर्मी होती है तो दूसरे जगह बारिश नहीं होती, गर्मी नहीं होती। इस वीडियो में इतना ही तक। अगले वीडियो में हम आगे डिस्कशन करेंगे इस चैप्टर के बारे में। Thank you. अगर पसंद आए तो बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिएगा। Thank you.